आजो कुछार्चामा मृतियु सिछ्छ्या, मृतियु लाई जान्नोकु लाईगी, आजो भाग एक, मृतियु लाई विचार द्वार बौधिक रूपमा, चिन्तन द्वार देखनु। आजो चिन्तन बाट मृतियु लाई देखने छू। अनि आउंदु चर्चामा, ध्यान द्वार अनि फिरीर लाई नहीं, मृतियु मा उतारे रह। कर्म से यस मृतियु समंदी चर्चाहरू रहने छन। आजो मृतियु लाई चिन्तन मनन मा ल्याउ। चिन्तन रम्मनन कुम्रितियु अध्यात्मिक भासामा बैराग्यता जन्मीनेच। यह सब्दमर जेशुकी होच। यह फिरी भावतिक बादिहरूले असलाई दुखद ठाननेचन। आजो को धर्मको अध्यात्मको जन्विक्रित अवस्थाच। यह विक्रित अवस्थालाई बाहरे बाटत देखनेचन। यह फिक्रित अवस्थामा गायका मानीश हरूको चरित्र संग एसलाईद दाजनेचन। यह होईन। बिल्कुले यह होईन। आजो सम्मा जी जो देखी आजो सम्मा धर्म अध्यात्मको छेत्रामा जन्विक्रिती पैदाभायकोच। एस बिक्रिती मा यह सब्दलाई। जो न उचित छाई नाकी नाकी बैराग्यत्ता यह उटा महा उपलब्दी हो, महा भोग हो। यह बैराग्यत्ता कुने त्याग होईन। यह सन्यास्ता यह भवतेकता त्यागेरत जान। इसलाई मुल्ले नाई नदिनू इसतो होईन। घर संसार छाड़े जंगल भागन। यह नाई बैराग्यत्ता हो यह होईन। यह पूनत गलत हो। बैराग्यत्ता को अर्थ हो परिपून राग को स्वाद। हामी छुद्र छुद्र राग को स्वाद लाई छोड़ दैमा डड़ाउन पर दैन। बैराग्यत्ता ले परिपून राग को स्वाद। मा सएर गरी रहेको हुन। तेश स्वाद माग विचरण गरी रहेको हुन। परिपून स्वाद यू जदि ठुलो भोग अरु के होने सक्छ। तेश लाई तेश धर्म प्र अध्यात्मा को आजसम गुजारियेको विक्रीद रोग मा लगेराद डांस नू पाइने छाई नौ। कि यू परिपून भोग को चेस्टा हो। तेश परिपून भोग को लागी तेश परिपून भोग को जानकारी होयो। सुगंद होयो। तेश परिपून स्वाद को तेश परिपून संतुरिष्टि को तेश पून ताको सुगंद होयो। तो पहिला बैराग केता को सुगंध आऊंछ इस चिंतन मनन द्वारा जब हम रितु लाइट देखने छाऊं तब तेहां एक पौन अताको सुगंध यो महा सुगंध यो महा जानकारी यो महा सिच्छा हमिले चिंतन मनन द्वारा ने स्वाध्यायक माध्यम द्वारा आसिल गर्न पनेंच और जई इंड्रिय हरुलाई ने तत पर राखाऊं जहां म्रित्यु को घटना घटे को छो तेस लास्ट लाइट देखाऊं और जो बुद्ध लिता रोगी लाई देखेरा नहीं यो बुड़ पना बुड़वली लाई देखेरा नहीं त्यों सुघंद पाएका थी त्यों राग त्यों राख को रसस्वाधन गरेका थी हैं आमेमा पनी त्यों छेमाता छो त्यों चिंतन मनन द्वारा नहीं गरने हो रह्यों बैराग गेता को राग मां तो कही समाहीं बौधी ग्रूप मां लाग नो पार्ने छे भोग नो पार्ने छा इसलाए तँ अंखा द्वारा नहीं जाओ लास फाइको ठाओमा जहाँ लास जली रहे को छो जालाई रहे को छो त्यहां जाओ या आफने वरब वरब पनी जुन तेमगे आफनो ठानी रहेका छौँ जुन संबंध बनी गहेको छो तेश को बिछोड मा पनी तेश बिछोड लाई पनी गहन रुपय अधेन गर तेश लाई चिंतन मनन गर तेश पार्ठ पनी देखा मृत्यु लाई तेश अबसर कमें मिल छा रुपया अबसर लाई नगुमाओ जहां न्रित्यु पल्छ तेहां सबई भंद चाण पूगने गर तेहां कामकाज गरन तेश जुन दो लास लाई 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 जलाउन कु लागे होई तेता परता हो अधेन कु लागे तेहां तेमी एक शिश्य बने रा जाऊ रर तेश लास लाई गुरु बनाऊ तेश गुरु को अगाडी जुन शिश्य तो तेमी जागने चाऊ तब आखा द्वारा पनी तेश उपाय लागने चाऊ अनि तेश घटना लाई लिए एक दीन चिंतन गरा दुई दीन गरा तिन दीन गरा जब सम्म बैरागेता कु राग परिपोन रुपले भोग न सक्दैनों तेश मा संतुष्ट होना सक्दैनों जब सम्म बैरागेता कु राग परिपोन भोग न सक्दैनों रुपले शंतुष्ट होना सक्दैनों अब अमा भोली मरे रगवाए पने मेरो कुने गुनासो छाई न तो कुने इच्छ्या चाई कुने अधूरो छोड़ियेको छाई न माईले यो देन यो वितेको समाहेमा कुने कारे तेश्ट अधूरो छाई न जस्काई माले समझन परश्ट यो परिपून ता करम कुछेत्र मा रहता ज्यान कुछेत्र तबाकी नहीं छो रेश्मिरित्तुलाई अनुभाव गर्ना साथ यो अस्थित्तो लितानने छो रेहालिकती साधक साधना लागने छो यहां थोरे परेत्न गर्नुपर्ने छो रट्यो परेत्न छीटो गर चाणो गर या शलीर लाए नहीं ध्यान द्वारा तेश्मिरित्तो अनुभाव मालियर जाओ तैयो धेरे दिन लाग बैना तत्यो मुक्ती तिती टाड़ छै परेत्न यो बवदिक ताको साधकत्तो यो प्रयास यहां लागने छो जहां मृत्यो जस्तो महा सुघंदव अगाड़े आँँछा रैसलाई जब हायामली बवद धीक कारे संपन्न गर छाँँ तो जिबन को मुक्ती को लागी जान्न परने करीब करीब नवी परतिशत काम संपन्न हुँँछ दस परतिशत मात्र छा यो ज्यान दस परतिशत मात्र बाकी रहन्च तो यहाँ परिपूर ज्यान हुम्जा तो अवस्थामा तो इस्थितीमा न पूगी करणों तिम्रित्यु तुल्ले अवस्थामा नपोगी कना त्यो मक्षे तुल्ले त्यो सुन्नेता त्यो कई बल्ले त्यो निर्बार त्यो समाधिस्त अवस्थामा नपोगी सम्मा तिम्रों प्यांस मरने छाएल त्यम्रों प्यांसी रहने छौं यही प्यांस रप्रेत्न प्रयास न नसक्ष मुट्टी तो पढ़िला कहीने के बाटो द्वारा परेतना लागनु परचर तेही बाटो येवटा बाटो हो मृत्युव सिच्छा लम्रिति उचिच्छालाई जिन्तन मनन द्वारा स्विकारेत सम्मल्याउनु तेह स्विकारेतामा अफुलाई उतारनु अज महत्त पुन स्विकारेतामा अत्र महत्त पुन होईना तेह स्विकारेतामा अफैलाई उतारनु अब अमा भली मर्नकु लागे योगे छु तयार छ आप माधर चाहिन, आप मरीती उलाई शुन्ताहरे ज, आप मरीती उडर हreno। अब कुने इच्छ्या बांकी चाई ना अब कुने लोभ चाई ना कुने मोह आबरन ले घेरियेको चाई ना मा अब कुने इंत्रिश्रामा तड़बी रहेको चाई ना अब मैले देखे म्रित्यो लाए अब देशमा आफुलाई उतार आफुलाई घोटे रहे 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 इसमा समय लागने चाई तड़िव समय देव पोना रूपमा समय देव यू सिच्छा भंगा महा सिच्छा अरू कुने ही चाई ना बुरुद अली दिन विध्या लाई जानाने बंद गरी देव ती पुस्ता खर्म बंद गरी देव तेवले जुन अज्ञान हासिल गरी रहे करशो तेस अज्ञान तलाई कहे दिन बंद गरी देव तेहे दिन एकान तलाई वज़ रते स्मेत्युलाई देखा चिंतन मनन इद्धुई आखा द्वारा चिंतन यवटांखा हो मनन यवटांखा हो चिंतनले खोतलने छ चिंतनले बिध्धिहार्जन गरने छ र मननले ज्ञान स्विकारे दा अनि आफुलाई उतारने छ मननले ए चिंतन र मनन इद्धुई आखा इम महा समयोग बनाओ इद्धुई आखाको महा समयोग इद्धुई आखालाय आमुन्ने समुन्ने लियार्थे द्रम्रित्युलाई देखा तम्रित्यु सहाज स्विकारेच फेरी येवटा आधा काम बांकी रहाने छा तिहो शरीर मानेई म्रितुलाई भोग नुकु लागी मेले भोली चार्चा गारने छो जब अत्य अनुभाव हुन्छ तो पूरा हुन्छ आचरक लाई येती नहीं